हेलो, स्वागत है दोस्तों आपका फिर से हमारे YouTube channel up to date government job पर। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पोस्ट ऑफिस जीडीएस की भर्ती निकाली गई है। ग्रामीण डाक सेवक की पोस्ट आपको दी जाएगी। लास्ट डेट की बात करें तो 26 फरवरी 2021 तक इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। केवल दसवीं पास यहाँ पर योग्यता रखी गई है। यदि आप केवल दसवीं पास हैं तो आप इसका आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। महिला और पुरुष दोनों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। भारत के सभी राज्य से आप इसमें आप आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। कोई फीस नहीं है रिजर्व्ड कैंडिडेट्स के लिए और सभी फीमेल्स के लिए। यहाँ पर फॉर्म फीस निःशुल्क रखी गई है रिजर्व्ड और सभी फीमेल्स कैंडिडेट्स के लिए। यहाँ पर कोई एग्ज़ाम नहीं होगा और ना ही कोई इंटरव्यू होगा। आपकी टेंथ की मार्कशीट के डिपेंड पर ही आपकी मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और उसके बिहाफ पर ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को आप पूरा देखिएगा और नोटिफिकेशन का डाउनलोडिंग में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। और उससे पहले यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही कोई नए गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद। तो जैसा कि आप यहाँ नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, ग्रामीण डाक सेवक सर्कल की नोटिफिकेशन यहाँ पर निकाली गई है और यहाँ पर आपको तीन वैकेंसी दी गई है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ब्रांच पोस्ट मास्टर की पोस्ट दी जाएगी या फिर असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और या फिर डाक सेवक की पोस्ट आपको दी जाएगी। लास्ट डेट की बात करें तो 26 फरवरी 2021 तक इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। तो सारी जानकारी पाने के लिए वीडियो को आप अंत तक देखिएगा और इस नोटिफिकेशन का डाउनलोडिंग में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन नेम के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो दिल्ली पोस्टल सर्कल यानी जीडीएस की तरफ से भर्ती निकाली गई है। और पोस्ट की बात करें तो ग्रामीण डाक सेवक की पोस्ट आपको दी जाएगी, जिसमें टोटल 233 पोस्ट निकाली गई है। ऑल इंडिया लेवल पर आप भारत के सभी राज्य से आप इसमें आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। इम्पोर्टेंट डेट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टार्टिंग डेट 27 जनवरी 2021 को इसका नोटिफिकेशन जारी हो गया था। 27 जनवरी 2021 से इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट 26 फरवरी 2021 तक इसके आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। एप्लीकेशन मोड यहाँ पर ऑनलाइन दिया गया है। एज लिमिट यानी आयु सीमा के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो मिनिमम एज यहाँ पर 18 वर्ष रखी गई है और मैक्सिमम एज यहाँ पर 40 वर्ष रखी गई है। इसका मतलब 18 वर्ष की उम्र से लेकर 40 वर्ष की उम्र तक आप इसके आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। और एज रिजर्वेशन भी यहाँ पर दिया गया है एज पर गवर्नमेंट रूल। आगे हम नोटिफिकेशन की तरफ चल के इसके बारे में पूरी डिटेल में जानकारी लेंगे, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन केवल दसवीं पास योग्यता मांगी गई है। यदि आप केवल दसवीं पास हैं तो आप इसका आवेदन फॉर्म भर सकते हैं, परंतु आपकी दसवीं पास के साथ साथ मैथ सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। तो दोस्तों ये रही एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी। आगे की जानकारी पाने के लिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा।
और सैलरी यानी वेतन की बात करें तो ब्रांच पोस्ट मास्टर की पोस्ट के लिए यहाँ पर चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये मंथली सैलरी दी जाएगी और असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर को यहाँ पर बारह हज़ार रुपये मंथली सैलरी दी जाएगी। चलिए एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, रिजर्व्ड कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर फॉर्म फ़ीस बिल्कुल फ्री है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एस सी, एस टी और पी एच कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर कोई फॉर्म फ़ीस नहीं है और सभी कैटेगरी की फीमेल्स के लिए भी यहाँ पर कोई फॉर्म फ़ीस नहीं है। केवल जनरल और ओबीसी वालों के लिए यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ की फॉर्म फ़ीस रखी गई है। पेमेंट मोड यहाँ पर ऑनलाइन दिया गया है। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो सिलेक्शन आपका मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, उसके बिहाफ पर ही किया जाएगा। कोई एग्ज़ाम और कोई इंटरव्यू यहाँ पर नहीं होगा। आपकी मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, जो कि टेंथ की मार्कशीट को देखते हुए मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और उस मेरिट लिस्ट के बिहाफ पर ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों ये रही बेसिक जानकारी। आगे की जानकारी पाने के लिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि आगे हम नोटिफिकेशन के थ्रू डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और नोटिफिकेशन का डाउनलोड लिंक और ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक और अप्लाई ऑनलाइन का लिंक, ये सब कुछ मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे कोई नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद। तो ये हम नोटिफिकेशन पे आ चुके हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ग्रामीण डाक सेवक सर्कल दिल्ली सर्कल की तरफ से भर्ती निकाली गई है और तीन पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है, जो कि ब्रांच पोस्ट मास्टर बीपीएन या फिर assistant branch post master ABPN और डाक सेवक की पोस्ट आपको दी जाएगी। सैलरी की बात करें तो सबसे पहले ब्रांच पोस्ट मास्टर की बात करें तो बारह हज़ार से लेकर चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये मंथली सैलरी इनको दी जाएगी। और ए बी पी एन यानी असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और डाक सेवक की पोस्ट की बात करें तो दस हज़ार से लेकर बारह हज़ार तक महीने की सैलरी दी जाएगी। और नीचे की तरफ चलें तो यहाँ पर एज लिमिट के बारे में जानकारी दी हुई है, जो कि अट्ठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष की एज लिमिट यहाँ पर रखी गई है। अट्ठारह वर्ष की उम्र से लेकर चालीस वर्ष की उम्र तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। और एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पर दिया गया है। S C S T candidates के लिए पाँच वर्ष की छूट है और ओ बी सी कैंडिडेट्स के लिए तीन वर्ष की छूट यहाँ पर दी गई है। ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर कोई एज रिलैक्सेशन नहीं है और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर दस साल की छूट दी गई है। और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स जो कि ओ बी सी वाले हैं उनके लिए तेरह साल की छूट है और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट जिनकी कैटेगरी यहाँ पर एस सी एस टी है तो उनके लिए यहाँ पर पंद्रह साल की छूट दी गई है। वैसे ही नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में आपको जानकारी दी हुई है कि केवल यहाँ पर दसवीं पास योग्यता मांगी गई है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, केवल दसवीं पास यहाँ पर योग्यता मांगी गई है। साथ ही साथ आपकी मैथ सब्जेक्ट होना अनिवार्य है और लोकल लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। और नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको लोकेशन वाइज लोकल लैंग्वेज के बारे में जानकारी दी हुई है। जिस भी स्टेट से आप रहते हो उस स्टेट की लोकल लैंग्वेज आपको आना ज़रूरी है। और नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको बता रखा है कि बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग के बारे में आपको जानकारी दी हुई है, जो कि एट लीस्ट 60 डेज़ का यहाँ पर ड्यूरेशन रखा गया है। और नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको साइकिलिंग के बारे में जानकारी दी हुई है कि साइकिलिंग की नॉलेज थोड़ी बहुत आपको होना अनिवार्य है, साइकिल चलाना आपको आना चाहिए। और नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको बेसिक जानकारी दी हुई है, जो कि आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इनको पढ़ सकते हैं। और नीचे की तरफ आपको जानकारी दी हुई है कि आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिल करना है, सारे डॉक्यूमेंट के बारे में आपको यहाँ पर जानकारी दी हुई है। और एप्लीकेशन फ़ीस सब कुछ आपको यहाँ से जानकारी मिल जाएगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये सारे डॉक्यूमेंट है जो कि आपको फिल करने रहेंगे। 27 जनवरी 2021 से लेकर 26 फरवरी 2021 तक इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। यहाँ पर आपको जानकारी दी हुई है कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट जमा करवाने रहेंगे। सबसे पहले आपको फॉर्म में अपना नाम, जो कि कैपिटल लेटर में लिखना रहेगा, जो कि आपकी टेंथ की मार्कशीट में जो नाम दिया हुआ है वो नाम आपको लिखना पड़ेगा। आपका नाम, आपका फादर्स नेम, आपका मोबाइल नंबर आएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपकी कम्युनिटी, और यदि आप डिसेबल पर्सन है तो आपकी सर्टिफिकेट यहाँ पर आएगा। State in which tenth class pass, तो जिस स्टेट से आपने क्लास टेंथ पास करी है उस स्टेट के बारे में जानकारी और कौन सा बोर्ड है उस बोर्ड के बारे में भी आपको जानकारी दी, दी देनी होगी, और किस ईयर में आपने टेंथ क्लास पास करी थी, किस साल में आपने टेंथ क्लास पास करी थी उसके बारे में भी आपको जानकारी देनी रहेगी। आपका रोल नंबर, ये सब ऑप्शनल है, यदि आप देना चाहते तो दे सकते हैं। तो ये सारे डॉक्यूमेंट के बारे में जानकारी है। और एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में जैसा कि मैंने आपको बताया, सो रुपीज़ हंड्रेड यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। ये जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए और रिजर्व कैंडिडेट्स और सभी फीमेल्स के लिए यहाँ पर कोई फॉर्म फीस नहीं है। फॉर्म फीस बिल्कुल निःशुल्क है रिजर्व और सभी फीमेल्स के लिए। तो दोस्तों ये रही बेसिक जानकारी। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे ही कोई नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद।